हेलो स्टुडेंट्स हावर यू वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल पंकच फिजीज गुलाटी स्टुडेंट्स आपको इस चैनल पर नाकेवल ग्रैजुएशन फिजीज के टॉप इस की सबसे असान एक्स्प्रेमेशन देखने को मिलती है बलकि आपको साथ यह भी बताया टू के एक वर इंपोर्टेंट टॉपिक के बारे में जिसका नाम है वन डैमेंशनल स्टैप पोटेंशल फॉर अनर्जी गेटर दन वी जीरो रिफ्लेक्शन एंड ट्रांसमेशन कोफिशियंट इस टॉपिक को समझने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आके का स्टैप पोटेंशल होता क्या है देखी सुडिंस यह एक ग्राफ होता है पोटेंशल एंड एक्स के बीच में जहां पर हमारा जो पोटेंशल भी होता है वो उसकी वैल्यू जो होती है वो जिरो होती है और x is equal to 0 पर आकर potential जो है वो एकदम बढ़ जाता है एकदम उसमें sudden change आ जाता है एकदम abrupt change आ जाता है और जो potential पहले 0 था वो x is equal to 0 पर आकर उसकी value जो हो जाती है v is equal to v node हो जाती है means maximum हो जाता है potential और maximum potential जो हम लेंगे हैंपर वो v node लेंगे और जो हमारा जो potential है उसकी जो value रहेगी x greater than 0 के लिए वो v node ही रहेगी constant ही रहेगी means potential की जो value रहेगी x is equal to x less than 0 के लिए वो 0 रहेगी हमेशा और x is equal to 0 और x is greater than 0 के लिए जो potential की value होगी वो v node रहेगी और वो constant ही x greater than 0 के लिए तो students यह आप जैसे graph देख रहे हैं यह एक प्रकार का step form हो रहा है जैसे studio में steps होते हैं जैसे हैं यहाँ पर एक प्रकार का step की shape जैसा एक potential करण बन रहा है potential का जो करण बन रहा है x axis के साथ तो इसकी जो shape है वो step जैसी है इसको नाम दिया जाता है step potential तो students इसको mathematically हम कैसे express कर सकते हैं कि जो हमारा V की value होगी वो 0 होगी किसके लिए x less than 0 के लिए और V की value V not होगी कब x is equal to 0 and x is equal to x greater than 0 के लिए तो students इसी को आज हम problem को solve करेंगे using Schrodinger equation. Schrodinger wave equation जो हो दो परकार की होती है Schrodinger time independent and Schrodinger time dependent हम यहाँ पर कौन सी wave equation को use करके इस problem को solve करेंगे हम use करेंगे Schrodinger time independent wave equation क्योंकि यहाँ पर जो particle का जो motion रहेगा यहाँ पर वो time से independent होगा उसी को solve करके आज हम इस problem को solve करेंगे तो students मान लीजिए इस problem के अंदर हम यहाँ पर एक particle ले लेते हैं यह हमारा particle है यह हमारा particle है जिसकी energy E है और इसका mass जो है वो small m है वो जो है particle along positive direction of x-axis की तरफ move कर रहा है तो x is equal to zero पर आकर वो इस step पर collide करेगा इस step पर incident होगा तो classical mechanics हमें क्या कहती है कि यह जो particle है उसकी जो energy है इस potential step से ज़्यादा है जो हम topic डिसकस कर रहे है जो energy है particle की वो v-not से ज़्यादा है तो अगर energy जो है वो v-not से ज़्यादा है तो classical mechanics हमें यह कहती है कि particle जो है इस step को इस barrier को पार कर जाएगा और region number 2 में enter कर जाएगा तो students but quantum mechanics हमें क्या कहती है कि जो moving particle होता है वो wave की तरह behave करता है तो students माल लीजिए यह particle है और इसके साथ एक wave associated है इस पार्टिकल के साथ एक wave associated है और यह wave जो है यह incident wave है तो students quantum mechanics हमें क्या कहती है कि इस wave का कुछ पार्ट जो है वो reflect होगा तो कुछ पार्ट जो है वो region number 2 में enter कर जाएगा और कुछ पार्ट जो है इसका वो reflect होगा और कुछ पार्ट जो है इसका transmit हो जाएगा region number 2 में जब कि classical mechanics यह कहती है कि जो particle है वो सिरफ जो है वो transmit होगा reflect नहीं होगा अगर particle जो है वो 100 times इस barrier पर fall कर रहा है तो 100 बार इस barrier को cross कर रहेगा उन में से एक भी बार पार्टिकल जो है यहां से bounce back नहीं होगा reflect नहीं होगा यह classical mechanics कहती है जब कि quantum mechanics यह कहती है कि particle जो है वो wave की तरह वेव करता है तो अगर एक wave incident होती है तो wave का कुछ पार्ट जो है वो transmit होगा region number 2 में जाएगा और कुछ ना कुछ पार्ट जो है wave का वो यहां से reflect भी होगा तो में यहां पर हमारे column के अंदेर एक transmission coefficient भी होगा एक reflection coefficient भी होगा law of conservation of energy यह कहता है कि जो reflection coefficient and transmission coefficient का sum है वो 1 के बराबन होना चाहिए वो भी हाज हम इस topic में प्रूफ करेंगे तो students अगर आपको exam में question आता है कि discuss one dimensional step potential for e greater than v not and drive expression for reflection and transmission coefficient तो आप introduction में क्या लिखे आएंगे इस topic के अंदर आएए वो देख लेते हैं अब potential function of the shape as shown in figure called a potential step एक ऐसा potential function जिसकी shape एक step की तरह होती है यह आपको step की shape नजर आ रही होगी ऐसे potential function को बोलते हैं हम potential step in potential step the potential function undergoes one discontinuous or abrupt or sudden change at x is equal to 0 potential step के अंदर function के अंदर potential function के अंदर एक अचानक ही abrupt and sudden change आता है और जो function पहले 0 था v की value 0 थी x less than 0 के लिए वो अचानक ही x is equal to 0 पर आकर उसकी value जो है वो v node हो जाती है और वो constant रहती है x greater than 0 reason के अंदर भी and mathematically potential function can be defined as vx is equal to 0 for x less than 0 जैसे के आप देख सकते हैं figure के अंदर जो potential है हमारा potential function vx यहाँ पर जो particle का motion है चरब x axis के along है इसलिए इसको one dimensional step potential बोल रहे हैं और इसलिए जो हमारा potential function होगा वो सुरब एक ही coordinate का function होगा that is x coordinate तो students यहाँ पर जो x less than 0 के लिए जो हारा potential है उसकी value 0 रहेगी potential function की और जब x equal to 0 हो जाएगा यहाँ पर इस barrier के पर और x greater than 0 के लिए जो potential की value होगी वो v0 की बराबर होगी means vx will be equal to v0 for x greater than and equal to 0 let the particle of energy e move from left to right along positive direction of x-axis and incident on the step at x is equal to 0 हम इस particle assume कर लेते हैं यह है हमारा particle जिसकी energy e है और यह left to right जा रहा है means इधर से इधर जा रहा है means positive direction of x-axis की तरफ जा रहा है और यह जो particle है एक time पर आकर इस step के ऊपर incident होगा और कहां पर incident होगा कौन सी boundary पर incident होगा x is equal to 0 वाली boundary पर incident होगा यह है हमारा potential step तो classical mechanics का कहती है according to classical mechanics the particle can penetrate the barrier and can found in the region number 2 that is act greater than 0 क्योंकि हम यहां पर case justice कर रहे है e greater than v naught means energy of the particle is greater than the potential step v naught तो classical mechanics से महीं कहती है कि अगर particle के energy potential step से जादा है v naught से जादा है तो particle जो है वो penetrate कर जाएगा इस barrier को यहां से cross करके second region में आ जाएगा तो second region में आ जाएगा means कौन से region में आ जाएगा x greater than 0 वाले region में आ जाएगा this region represents x greater than 0 region but in quantum mechanics the particle behaves like a wave incident on the barrier from its left to class quantum mechanics हो यह कहती है कि particle जो है वो वेव की तरह भी है क्योंकि moving particle मुविंग पार्टिकल के साथ एक wave associated होती है deep रोगली hypothesis के according तो एक यहां पर एक पार्टिकल ही हम बोलेंगा हम बोलेंगे एक वेव जो है वो incident हो रही है इस barrier के ऊपर left-right से means positive reduction of x-axis के तरह move करें यह wave in this case the particle will suffer partial reflection and partial transmission at x is equal to 0 means जब particle जब particle से जो associated wave हो जब यहां पर टकड़ाएगी इस barrier के साथ तो कुछ पार्ट तो इसका transmit हो जाएगा means partial transmission भी होगी और कुछ पार्ट जो है इसका reflect हो जाएगा इस barrier से means partial reflection भी होगी और कहाँ पर होगा x is equal to 0 barrier के ऊपर होगा तो सब्सक्राइब इतना लिखने के बाद आप आगे कैसे इसको solve करेंगी इस problem को वो देखेंगे आप next section के अंदर तो सब्सक्राइब लास section में देखा था कि जो mathematical form होगी हमारे potential function की यह होगी जो मैंने यहाँ पर लिख दिया है vx जो है वो 0 होगा for the region x less than 0 and v not होगा for the region x x जो होगा हमारे यहाँ पर वो होगा greater than and equal to 0 तो सब्सक्राइब आगे solve करते हैं इसको क्योंकि यहाँ पर यूज करेंगे श्रोडिंजर time independent equation क्योंकि यहाँ पर जो पार्टिकल का motion है वो एक ही dimension में confined है यानिकी x-axis के along है तो हम यहाँ पर यूज करेंगे श्रोडिंजर one dimensional time independent wave equation the one dimensional time independent श्रोडिंजर wave equation इस यहाँ पर आप श्रोडिंजर लिख लेना श्रोडिंजर wave equation इस d square side by dx square plus 2m divided by h cut square e minus v side equal to 0 यह है first equation यह equation कैसे drive होती है श्रोडिंजर time independent wave equation की जो derivation है वो इस वीडियो में मैं बना चुका हूँ इस वीडियो का link मैं आपको दे दूंगा अगर आप वो वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा कि हमने equation कैसे form करते है श्रोडिंजर time independent wave equation तो यह वीडियो आप देखना मत भूलिएगा तो students हम बात करेंगे दोनों regions की अलग अलग यह हमारा first region यह हमारा second region पहले हम श्रोडिंजर wave equation को form करेंगे region 1 के लिए means for the region x less than 0 के लिए जब मारा region 1 की बात करते हैं जब हम x less than 0 की बात करते हैं means इस side की बात करते हैं तो हमारा यहाँ पर potential function है उसकी value 0 है for x less than 0 जो vx की value है वो 0 है तो v जो हमारा 0 रेगा यहाँ पर हम v की value 0 पूट करेंगे तो d square si by dx square plus 2m divided by h square square e का e आ जाएगा वी की जब हम 0 पूट करेंगे तो यह term 0 जाएगी तो बच्चे का e बच्चे का e बच्चे का e यहाँ पर सिर्फ और बच्चे गा तो e si equal to 0 जाएगा इसको हम put करेंगे k1 square क्योंकि यह constant है इसको हम k ही q लेते हैं इसको हम k1 square ही क्यों लेते हैं आईए मैं आपको बता रहेता हूं एक बार पहले आप देख लिए क्या बनेगा d square si divided by dx square plus k1 square size circle term को मैंने k1 square put कर दिया equal to 0 where k1 square equal to 2m e divided by h cut square अब यह देखते हैं कि हमने k इस constant term को k1 square ही क्यों लिया देखिए students k जो होता है वो wave number होता है जिसका formula होता है 2 pi by lambda lambda यहाँ पर wavelength है और डीप ओगली hypothesis के according इस wave के साथ जो wavelength associated होगी वो कितनी होगी h divided by p इस p को हम ऊपर लेके जात रहे हैं तो e is equal to half mv square m से divided multiply कर दीजे तो half m square v square divided by m आ जाएगा और m into v क्या होता है m into p वो होता है linear momentum m into v mass into velocity होता है momentum p तो उसको हम लेदे है p square divided by 2m तो cross multiply करेंगे तो p square की value आजेगे 2m e means p आजेगा square root of 2m e this is the relation between linear momentum and kinetic energy p is equal to square root of 2m e तो p की जाएगा हम यहाँ पर p की value लो निकाले हमने square root of 2m e वो हम यहाँ put कर देते हैं और इस 2m e को h के pawn में लिख देते हैं अगले वाले में हम k2 square ले लेंगे जो हमारी next equation बनेगी next section के अंदर तो students यह एक प्रकार की differential equation है second order differential equation है इस प्रकार की जो differential equations होती है इनके जो solutions है वो आपने mathematics में पढ़े हुए हैं आप यहाँ पर याद रखेंगे कि इससा solution क्या होता है general solution क्या होता है the general solution of equation 2 is given by psi 1 इसको solve करके आपको psi की value मिलेगी region 1 के अंदर जो हम wave function लेंगे वो psi 1 लेंगे region 2 के अंदर जो wave function होगा वो psi 2 लेंगे तो students हम region 1 की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर जो solution है इस equation को solve करके आपको region 1 का wave function मिलेगा क्योंकि region 1 की short injured time independent wave equation है तो इसको हम psi 1 लेंगे function को तो इसको solve करके आपको psi 1 की value मिलेगी वो कुछ इस प्रकार की होगी a e raised to power ita k1 x plus b e raised to power minus ita k1 x यह होगी हमारी third equation यहाँ पर a and b जो है वो constants हैं जिनकों boundary conditions use करके हम निकालेंगे next sections के अंदर तो students यह होगी region 1 की बात इससे next section हम बात करेंगे region no.2 की और वहाँ पर find करेंगे region no.2 का wave function यानि की psi 2 की value तो last section में हमने region 1 का wave function find कर लिया था psi 1 find कर लिए अब हम बात करेंगे region no.2 की for region no.2 that is x greater than 0 v की जो value है region no.2 के अंदर वह वी नौड है इस region के अंदर v की value जो है वह वी नौड है और वह constant value है पूरे region no.2 के अंदर तो हमारी जो यह जो श्रोडिंजर time independent wave equation दी one dimension वाली इसमें हम v की जिगा पुट करेंगे v not for region no.2 तो d square si by dx square plus 2m divided by h square square bracket start e r जेगा minus v की जेगा हम put करतेंगे v not क्योंकि v की value जो है आपर वह v not है, si का si देगा equal to 0 तो students अपकी बार हम इसको k2 square put करेंगे जैसे हमने पिछली बार 2m e divided by h square square को k1 square put किया था और इसी परकार से इसको भी हम यहाँ पर k2 square put करेंगे तो मैंने आपको बताया था पिछली बार यह k1 square को हमने यही क्यों put किया था उसी तरह से आप यह भी prove कर सकते हैं कि k2 square जो है वो इसके बराबर कैसे निकलेगा पर हम यहाँ पर नहीं करेंगे होगा साइटू तो मिछ इसको सवांगर करके आपको साइटू मिलेगी और वह जन्रल सलुशन जो निकल कर आएगा वह भी उसी प्रकार का होगा जैसे पिछले केस में था तो साइटू के वैल्यू क्योंगी प्रकार मिलेगी झाला है और यहती है अनु honesty मेर तो साइक्षन के हंदर हम बॉंडरी कौंडिक उंस कर के एधी सी डी की वैलिू स्निकालेंगे सु लास्ट एक्शन में हम वे फंक्शन निकाल चुके तेAL रीजन 1 का ये वे फंक्शन ता साइवन और रीजन ुक्यार के वे फंक्शन फंक्शन तोस्ट हम एक्षिन की ये खिर पज़कर रही है यह represent कर रही है इस incident wave को जो की इस barrier के ऊपर incident हुई है और यह जो wave है along positive direction of x-axis के तरफ जा रही है तो यह है यह वाली wave means यह जो हमारी wave है incident wave यह इसका जो यह amplitude है यह होगा यह वाली wave है और दूसरी wave है हमारी दूसरा term है जो हमारी equation number 3 की second term be raised by minus eta k1 x of equation 3 represents reflected wave in region 1 जब यह wave incident होगी इस barrier के ऊपर तो इसका कुछ part जो है वो reflect हो जाएगा तो reflected part जो होगा वो negative direction of x-axis की तरफ आएगा जैसा कि अब minus sign से देख सकते हैं इस minus sign जो है यहाँ पर second term जो minus sign है e की power में वो यह represent कर रहा है कि यह wave है negative direction of x-axis की तरफ जा रही है means यह reflected wave है और यह जो हमारी reflected wave है region number 1 के अंदर वो है b e raised to power minus eta k1 x जो negative direction of x-axis की तरफ जा रही है यह reflected wave in region number 1 अब इसी तरह से जो fifth equation में जो first term है यह वाली c e raised to power eta k2 x first term c e raised to power eta k2 x of equation 5 represents transmitted wave in region number 2 जब यह वाली wave इस बेरेज़गों पर incident होगी कुछ पार तो reflect हो जाएगी negative direction of x-axis में कुछ पार इसका transmit हो जाएगा region number 2 के अंदर और transmitted part होगा वो हमारा यह है c e raised to power eta k2 x यह हमारा transmitted part है जो region number 2 में enter हुआ है इसी तरह सेकेंड टर्म जो हमारी second term है d e raised to power eta k2 x of equation number 5 यह क्या represent करी है यह represent करी है reflected wave in region number 2 नेकि सुर्ण region number 2 के अंदर कोई भी discontinuity नहीं है जो इस wave को reflect कर सके means जहाँ पर region number 2 के अंदर कोई भी reflection नहीं होगा wave का means जो refracted part होगा region number 2 के अंदर जो की इस term के द्वारा represent किया जा रहा है region number 2 के अंदर सिर्फ एक ही वेव है transmitted wave जो positive direction of xx की तरफ जा रही है region number 2 के अंदर कोई भी ऐसी wave नहीं है जो negative direction of xx की तरफ जा रही हो मिन्स ऐसी कोई भी वेव नहीं है जो रिफलेक्ट होगे वापिस आ रही हो तो इसका मत्तब यह है कि जो टर्म टू होगी हमारे पास एक्वेशन नमर फाइव की वो जीरो होगी अगर टर्म टू जीरो है डी ए रिचुबार माइनस आयटा के टू एफ जीरो है तो मिन्स डी जो होगा वो जीरो आ जाएगा तो एक्वेशन नमर फाइव यह जो टर्म होगी यह जीरो हो जाएगी और एक्वेशन नमर फाइव जो हो जाएगी किसमें हमारे पास एक्वेशन नमर फाइव सरब इतनी रह जाएगी साइटू इस एक्वल टू सी ए रेटा के टू एक्स यह वहला पार्ट जीरो हो जाएगा क्योंकि region no.2 के अंदर discontinuity नहीं है वहापर reflection नहीं होगी as there is no discontinuity in region no.2 so there is no reflected wave in region no.2 so the reflected part है हमारा जो यह term को represent कर रही है region no.2 के अंदर वो 0 हो जाएगा means d जो है वो 0 हो जाएगा क्योंकि यह वहले term जो है exponential minus ita k2x जो है वो 0 नहीं हो सकता इसका मतलब d 0 होगा so equation 5 becomes psi 2 is equal to c e raise for ita k2x d वह term 0 होगी इसको देदी हमने equation no.6 आप जो मारा wave function है वो continuous है region no.1 का जो wave function है वो psi 1 है और region no.2 का जो wave function है वो psi 2 है psi 1 और psi 2 बराबर होंगे कहां पर x is equal to 0 पर तो students यह वहली condition लगा कर हम relation find कर सकते हैं a b c के बीच में at x is equal to 0 psi 1 equal to psi 2 तो students psi 1 हमारा यह है psi 2 अपने यह वहला लेना है तो students third और sixth equation में x की value जो है वो 0 put कर दीजिए फिर इन wave function को equal लग दीजिए तो students जब आप x की value 0 put करेंगे third equation के दर तो यह बन जाएगा a e raise to power 0 प्लस b e की power 0 equal to हो जाएगा function psi 2 के psi 2 में कव equal होगा जब यह एक्स की power आप 0 put करेंगे यहाँ पर तो c e raise to power 0 हो जाएगा e raise to power 0 1 होता है तो यह आजएगा a plus b equal to c यह हो जाएगी हमारी 7th equation ऐसी है equal equation form करेंगे दूसरी boundary condition यूज करके और यह देखेंगे वह हम next section के अंदर सब्सक्राइब लास सेक्षन में पढ़ा था जब x is equal to 0 होगा तो psi 1 equal to psi 2 होगा similarly अगर psi 1 equal to psi 2 है x is equal to 0 पर तो उनके derivatics भी जो है वो equal होंगे at x is equal to 0 तो इस condition को हम ऐसे भी सकते हैं so at x is equal to 0 d psi 1 by dx is equal to d psi 2 by dx इसको देदे हैं हमने 8th equation तो पहले हमें d psi 1 by dx की value find करनी पड़ेगी फिर d psi 2 by dx की value find करनी पड़ेगी फिर उनमें x is equal to 0 put करके इन दोनों का equal दखना पड़ेगा और psi 1, psi 2 हमने निकाल चोके थे पिछे section में 3rd और 6th equation के अदर तो पहले हम इसका derivative करते हैं x के respect में to get d psi 1 by dx so differentiating equation 3 with respect to x तो d psi 1 by dx is equal to हो जाएगा a हमारा constant है ऐसी देगा e raise to power x का derivative होता है derivative of e raise to power ax वो होता है a into e g power ax तो वही formula लगाता हुए differentiation का e g power eta k1 x का differentiation करते हैं यहाँ पर a जो हमारा वो eta k1 है तो ita k1 आगे आ जाएगा e की power ita k1 x ऐसी रहेगी तो students plus b और यहाँ पर जो हमारा a है वो minus ita k1 है तो जब वो आगे आएगा minus ita k1 तो यहाँ minus 9 हो जाएगा और e की power minus ita k1 x ऐसी रहेगा यहाँ से ita k1 common लेते हैं तो अंदर बच्चे का a e की power ita k1 x minus b e की power minus ita k1 x यहोगी मारी 9th equation जैसे हमने 3rd को differentiate किया x के respect में to find d psi 1 by dx उसी तरह से हम 6 equation को x के respect में differentiate कर सकते हैं to get d psi 2 by dx so differentiating equation number 6 with respect to x differentiating 6 with respect to x तो d psi 2 by dx is equal to e की power c हमारा constant है वो हमारा ऐसी देगा e की power a x का जो differentiation होता है वो था a into e की power a x तो a हमारे हैं पर ita k2 है तो ita k2 आगे आ जाएगा e की power ita k2 x यह हमारी 10th equation अब हम 8th equation की जो हमारी boundary condition निकली हुए यह वाली अब हम उसको 9th और 10th में put करेंगे means कैसे करेंगे पहले हम x is equal to 0 put करेंगे यहाँ पर भी और यहाँ पर भी और फिर हम nono way functions को equal रग देंगे क्योंकि derivative जो है d psi 1 by dx and d psi 2 by dx वो x is equal to 0 पर equal होंगे तो put करते है students using 8 in 9 and 10 तो क्या मिलेगा आपको आयटा k1 ऐसी रहेगा अंदर के आवन चेकर एई e की पावच जब आप x लिए 0 put करेगे तो यह पावर जो है पूरी की पूरी 0 जाएगई. minus b जब आप यहाँ पर x लिए 0 put करेंगे तो power जो हो जिए 0 जाएगी तो आयटा k1 e की पावर 0 जो होता वो 1 होता है equal to c आयटा k2 तो आयटा से आयटा cancel कर देते हैं तो k1 equal to आ जाएगा a minus b और equal to आ जाएगा c तो students यह होगी हमारी next equation के इसमें number 11 तो इसकी जो बात की steps हैं वो हम पहलेंगे next section के अंदर So students last section में हमने a plus b equal to c find कर लेता यह 7th equation थी and k1 a minus b equal to k2 c find कर लेता यह हमारी 11th equation थी अब हमारी c की value जो है a plus b वो हम यहाँ put करेंगे भी 7th वो 11th में use करेंगे using 7 in 11 तो आपके पास आएगा k1 a minus b equal to k2 हमारा ऐसे देगा c की value है a plus b हमने put कर दिया k1 को अंदर multiply किया k1 a minus k1 b equal to k2 को अंदर multiply किया k2 a plus k2 b अब हमने क्या करना है a वली terms एक्साइट कर लेने है b वली एक्साइट कर लेने है तो k1 a हमारा ऐसे देगा उदर से k2 a plus का है इदर आके minus का ओजएगा minus k2 a equal to k2 b हमारा यह वाला ऐसे है इदर से minus k1 b इदर आएगा तो यह plus का हो जाएगा plus k1 b यहां से आप a common ले लिजिए a k1 minus k2 बचेगा equal to यहां से b common ले लिजिए k1 plus k2 बचेगा तो b की value निकल के आएगे हमारे पास k1 minus k2 divided by k1 plus k2 into a यह हमारी 12th equation है using 12 in 7 अब हम यहां find करेंगे यहां put करेंगे b की value जो हमारी यह निकली है a की terms में तो using 12 in 7 7th equation में हमारी a plus b की value यह वाले k1 minus k2 divided by k1 plus k2 into a हमने यहां put कर दी b की value यहां पर equal to c a common ले लिए a common आएगा तो अदर k1 plus k2 lcm आजाएगा k1 plus k2 जो है k1 plus k1 जाएगा twice of k1 साथ में a है divided by k1 plus k2 है और यह है equal to c तो हमारे पास c की value आचुकी है यह है मारी 13th equation तो हमने students b की value भी a की terms में find कर ली और c की value भी a की terms में find कर ली इसके बाद हम देखेंगे कि इस topic के अंदर reflection coefficient क्या होगा और transmission coefficient क्या होगा और उन दोनों का जो relation होगा उन में वो क्या निकल के आएगा यह दखेंगे हम next section के अंदर last section में हम b की value निकाल चुके थे a के terms में यह थी हमारी equation number 12 और c की value हम a की terms में निकाल चुके थे यह थी हमारी equation number 13 तो students अब हम निकालेंगे reflection coefficient reflection coefficient जो होता है वो ratio होता है magnitude of reflected current का to the magnitude of incident current का means आपने कितने incident wave कितनी incident आई कितनी intensity की incident wave आई और कितनी intensity की wave जो है वो reflect हुई means अगर आपने 100 particles incident करवाए इस barrier के उपर तो उसमें से कितने reflect होगे तो means कितने मारी जो 20 reflect होगे तो आपके पास reflection coefficient बनेगा वो बनेगा 20 by 100 क्योंकि आपके 100 particle incident करवाए तो 20 reflect हो गए तो उसी तरह से हम आर की value जो है मैं में चूड़ा reflected current को हम denote करेंगे जे से जे रिफलेक्टिट जो क्योंकि जो current density होती है quantum mechanics के नदो उसको हम जे से denote करते है यह reflected current density और यह है incident current density में जे इंसिदेंट अब जे रिफलेक्टिट जे इंसिदेंट की value कितनी हो गई यहां पर इसको याद रखनी है क्योंकि जो इसकी से हो जाएगी साथ में आएगा पीवन क्या है यहाँ पर मास है यह तो है यह हो फंक यह कट तो क्या होगा हमारे पास k1 into edge-cut क्योंकि पहला रीजन हा उसमें लिए वे नंबर लिया थे कर्दों के लिए हमने वे नंबर जो है वो to लिया था तो पिवन यहां पर यहां पर के वन edge-cut हो आप यहां पर mention कर सकते हैं कि हमारा एस्ज़ तरह ऑफिट करेंट करें शही वह होगी mod of b square तो सुरेंट्स इसी तरह से आपने पी लिखना है क्योंकि रीजन नमबर वन की बात हो रही है और रीजन नमबर वन का जो वे वेक्टर वो के वन है तो पी वन है के वन एज कट और एम दो ऐसी आएगा तो यह वैल्यू जो है आपने इंसिदेंट करनेंसी अपने रखनी है तो यह value जो है आपने substitute कर देनी है यहाँ पर जे रिफ्लेक्टिट के जगह आपने यह value पूट कर देनी है और जे इंसिदेंट के जगह आपने यह value पूट कर देनी है तो यह term cancel हो जाएगी तो mod of b square divided by mod of a square आ जाजएगा बी यह value आपने निकाली हुई है 12th equation में last section में k1 minus k2 divided by k1 plus k2 into a वह आपने यह output कर देनी है b की value k1 minus k2 divided by k1 plus k2 into a और यह mod ऐसी लगा देगा आप k1 minus k2 का square ऐसी कर दीजिए k1 plus k2 का square कर दीजिए mod of a square कर दीजिए mod of a square में mod of a square कर जाएगा तो r की value आजाएगी reflection coefficient की value आजाएगी k1 minus k2 का square divided by k1 plus k2 का square इसको हम देदेंगे 40th equation इससे next section में हम निकालेंगे transmission coefficient और फिर relation check करेंगे कि reflection coefficient and transmission coefficient में क्या relation निकलके आएगा तो चुण आएगे अब निकालते हैं transmission coefficient जो की ratio होता है magnitude of transmitted current का और magnitude of incident current का तो magnitude of transmitted current को हम कैसे दिनोट करेंगे हमारे पास first region का जबकि second region का जो wave vector है वो k2 है तो p2 जो होगा हमारे पास वो होगा k2 edge cut तो p2 हमारा k2 edge cut होगा तो हमने यहां पर p2 लेना पड़ाएगा तो जो transmitted wave है वो region number 2 में जा रही है तो यहां पर k2 change होगा k2 change होगा तो p2 momentum change होगा मोमेंटम पहले P1 था, P2 हो जाएगा region number 2 में. M सेम रहेगा और यहाँ पर आएगा हमारे पास amplitude का square किसका transmitted wave का? यह थी हमारी transmitted wave C, E-restored attack A2X, इसका amplitude C था. और जो intensity होगी, वो कितने होगी? amplitude का square means C का square. तो सुनेंट J transmitted होगा, हमारे पास P2 divided by M mod of C square, J incident हमारा वही रहेगा, जो पिछले case में था, P1 divided by HM mod of A square. तो सुनेंट, यहाँ पर M से M cancel होगा, P2 by P1 mod of C square divided by mod of A square. तो should it T is equal to P2 की value क्या है? P2 की value है, H cut K2, H cut K2 into C की value कितने है? C की value 13th equation में उन्हें निकाली थी, A की terms में 2K1 divided by K1 plus K2 into A. वो हमने यहाँ पर put कर दी, तो हमारे पस 2K1 का square क्या हो जाएगा? 4K1 square divided by K1 plus K2 का whole square into mod of A का square. divide में हम put करेंगे P1 की value जो की है H cut K1, वो हमने put कर दी mod of A square, तो students mod of A square से mod of A square cancel हो जाएगा, और students K1 से हमारा A K1 cancel हो जाएगा, तो हमारा T की value आजाएगी, 4K1, K2 divided by K1 plus K2 का whole square, यह होगी हमारी 15th equation, तो हम reflection coefficient पे निकाल चुके हैं, transmission coefficient भी निकाल चुके हैं, next section में, जो कि हमारा last section होगा, उसमें हम देखेंगे इन में क्या relation निकल के आएगा, तो student last section पे हमने reflection coefficient, and transmission coefficient की value निकाली थी, जो कि यह निकाल के आएगी हैं, हम भूने को sum करके देखते हैं, तो R plus T is equal to this plus this, तो करके देखिए, K1 plus K2 जो का whole square जो हो, L से में आजाएगा, और K1 minus K2 का whole square उपर खोल किजिए, K1 square plus K2 square minus 2AB, that is 2K1 into K2 plus 4K1 K2, तो जब आप 4K1 K2 में से minus 2K1 K2 करेंगे, तो plus 2K1 K2 आएगा, तो K1 square plus K2 square plus 2K1 K2 का whole square बन जाएगा, K1 plus K2 का whole square बन जाएगा, और divide में भी यही है, K1 plus K2 का whole square जो cancel हो जाएगा, तो equal to 1 आजाएगा, means, अगर हम incident wave का amplitude 1 माले, तो means, reflection and transmission, जो हमारी waves है, उनका amplitude का साम भी हमारे पास, जो है, वो 1 निकल के आ रहा है, तो means, यहाँ पर law of conservation of energy, जो हो रहा है, hold हो रहा है, तो students, आप यहाँ तक करके आएगे exam में, तो यहाँ पर topic complete हो जाएगा, पूरे 8 marks का topic, अगर आप यहाँ तक करके आते हैं, तो आपको पूरे के पूरे marks मिलेंगे, तो students, I hope आपको आज की derivation समझ आई होगी, मिलेंगे next video में, till then, thank you so much.